आक्शन इंस्टिउट आप्लाइड आर्ट से अपनी पढ़ाई की और ये बात दी कम लोग जानते हैं कि कई मर्तबा ये पुलिस की मदद कर देते हैं जब कभी क्रिमिनिल्स के स्केचेज बनाने होते हैं खाला कि एक्टिंग में आने से पहले ये अड़िडाइजिंग एजिंसी के लिए काम किया करते थे और फिल्मों में आये क्योंकि समिता पाटल ने जोड़ दिया था पाटल इन्हें पूने के दिनों से जानती थी समिता ही ले गई इन्हें मशूर प्रेड्यूसर रवी चोपरा के पास फिल्म थी आज की आवाज और इन्हें एक रेपिस्ट का किरदार दिया गया यह सुनते ही नाना पाटेकर को ज़रा बुरा लगा नाना साहब ने उसे जरा भला बुरा सुना दिया और उसके बाद इन्हें एक बेहतर किरदार दिया गया पर जरा पलट के देखें तो नाना पाटेकर की जिंदगी के उतार चड़ाव इन्हें दरसल एक्टिंग की ट्रेनिंग दे रहे थे इनके पिता एक छोटा सा बिजन चलाते थे टेक्स्टायल पायिक अका की उन्हें अपने बेटे नापा टेकर के नाठक देखने में बड़ा अलुपní पा जब इन्होंने एक नाटक वाल मेकी में काम किया और अनके पिता एक लंबा सफर तै करके उस नाटक को देखने पहुचे और तब नाना पाटेकर के मन से वो एहसास ज़रा कम हुआ नाना पाटेकर जब मातर 13 बरस के ही थे तब इनके परिवार को एक अजबत रासदी से गुजरना पड़ा पिता को व्यापार में भारी नुकसान हुआ था इनकी सारी प्रॉपर्टी बिग गई और तब मातर 13 बरस के उम्र में नाना पाटेकर सुभा स्कूल जाते और शाम को काम करते अपने घर से तकरीबन 8 किलमेटर दूर चूना भट्टी जाकर ये फिल्म के पोस्टर पेंट करते और इन्हें 35 रुपे महीने मिल जाते और जब भी इनके पिता कहते कि लोग बच्चों के दिन आए खाने के और मेरे पास कुछ नहीं है नाना पाटेकर का दिल रो पड़ता कई मरतबा यूं भी होता कि नाना पाटेकर लंच या डिनर के वक्त अपने किसी दोस्ट से यूहीं दूआ सलाम करने पहुंच जाते ये सोचते कि खाने का वक्त है क्या पता इनका दोस्ट इन्हें दो रोटी के लिए पूछ ले पर फिर भी नाना पाटेकर ने रंगमंच नहीं छोड़ा मशूर रंग कर्मी विजया महता के डिरेक्शन में इन्होंने काम किया और वो रोल इतना पसंद किया गया कि सभी समझ गए कि आगे जाकर ये बड़े नामी एक्टर बनेंगे ये नाटक करी रहे थे कि इनकी शादी हुई नील कंटी जी से नाना पाटेकर उस जमाने में मात्र 7500 रुपे महिना कमाते थे क्योंकि इन्हें 50 रुपे मिलते थे परशो पर इनकी वाइफ 2500 रुपे महिना कमाती थी क्योंकि वो एक बैंक में काम करती थी और वो हमेशा ये कहती तुम जब तक नाटक करना चाहते हो करो पैसे मैं कमाऊंगी और ये भी यकीन है मुझे एक दिन तुम बहुत से पैसे कमाऊंगे प्यार बढ़ा और मात्र 27 बरस की उम्र में इन दोनों ने शादी की शादी से ने एक बच्चा भी हुआ पर जन्म के समय कुछ ऐसी परिस को देखकर फिल्म इंडस्ट्री भी इनकी तरफ जुक रही थी और इन्हें फिल्म अंगार के लिए साइंग किया गया इस फिल्म के लिए आवाड भी मिला और यह विलन और हीरो दोनों ही रूप में फिल्म इंडस्ट्री में नज़र आए अटकर का जवाब नहीं चाहिए वह अमोर पालिकर की मुजिकल पुड़ा सा रोमानी हो जाए हो जा फिर विदु विनो चोकरा की परिंडा अर करदार में नचण से घूप जाते हैं धीरे धीरे वो वक्त भी आया जब ये फिल्म के डिरेक्टर बने फिल्म का नाम प्रहार दा फाइनल अटैक इसके लिए इन्होंने बगाइदा आमी की ट्रेनिंग ली ये फिल्म भी बहुत मखबूल हुई दूर दर्शन पे एक काटून सीरीज आया करती थी दे जंगल बुक उसमें शेर खान का करदार इन्होंने निभाया मतलब शेर खान की आवाज नाना पार्टेकर बने थे करदार कैसा भी हो हीरो का या फिर विलेन का या फिर कॉमेडी हर रोल नाना पार्टेकर जिस अंदाज में निभाते हैं वैसे निभाना किसी भी साधारन अभीनेता के लिए नाममकिन है ने कई मरतबा नाशनल आवार्ट से भी नावाजा गया चाहे वो फिल्म परिंदा रही, कांती वीर या फिर अगनी साक्षी ये फिल्मों के फेरेस्ट यकीन अन बहुत लंबी है जिस तरह कि ये फिल्म्स करते हैं उसे पता चलता है सिर्फ अभी नहीं ही नहीं ये जीवन के प्रती भी उतना ही जुनून रखते हैं भारते सिनिमा के दिहास में नाना पार्टिकर का नाम हमेशा गर्व से लिया जाएगा महान प्रतिभाओं की अनोखी दास्ताने जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल औन हिस्त्री